Hello my dear, R K simple classes में आपका welcome. Today's class is UP board English, subject is English, class is 8, lesson is also 8, lesson name is 8, class name is 8 and lesson name is, lesson name is the missile man of India. क्या आप जानते हैं भारत में किसको missile man of India कहा जाता है? तो आइए, नहीं जानते तो हम बताते हैं। बहुत great personality, great personality, very great personality. इनके बारे में जितना पढ़ो, बच्चों को तो इतना लव करते थे ना, आह क्या कहने हैं। बच्चों के लिए इनके दिल में लॉट ऑफ लव, बहुत ज्यादा प्यार भरा हुआ था। बच्चों को देखने के बाद इनको लगता था कि मैं, मैं बच्चों को क्या बना दूं, क्या ऐसी शिक्षा दे दूं कि ये भी भारत देश के ग्रेट सिटीजन हो जाएं। तो आइए, the missile man of India, missile तो आप जानते हो, प्रक्षेपास्त्र, मिसाइल बहुत तेज जाकर किसी को मारती है, धड़ाम से सब कुछ फिनिश। मिसाइल, हम्म, हिंदी में प्रक्षेपास्त्र कहते हैं, लेकिन सब लोग मिसाइल समझ जाते हैं कि मिसाइल से सबसे तेज मारने का जो हथियार होता है missile. Hmm, okay, let us start today's class. Avul Pakir Jainulabdeen Abdul Kalam, usually known as Dr. APJ Abdul Kalam, was the 11th president of India from 2002 to 2007. यानी अवुल पाकिर जैनुलाब्दीन अब्दुल कलाम, जिनको लोकप्रिय, जिस माने जिनका प्रसिद्ध नाम क्या था, डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम, भारत के एलेवेंथ ग्यारहवें राष्ट्रपति थे 2002 से 2007 तक। ये ग्यारहवें राष्ट्रपति, भारत के राष्ट्रपति भी थे। और क्या थे अभी हम लेसन में पढ़ते हैं। तीन को शॉर्टकट में डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम कहा जाता है। इनका फुल नेम आपको मैंने बताया, Avul Pakir Jainulabdeen Abdul Kalam. APJ Abdul Kalam was born on 15th October 1931 at Rameswaram in Tamil Nadu. और एपीजे अब्दुल कलाम का जन्म 15 अक्टूबर 1931 को रामेश्वरम के तमिलनाडु में हुआ था। तमिलनाडु जानते हैं, भारत का अंतिम स्टेट, एकदम जहां भारत नीचे जाके समाप्त हो जाता है उसी को तमिलनाडु कहते हैं। वहां पर रामेश्वरम में इनका जन्म हुआ था 15 अक्टूबर 1931 को। Although he was born in a poor family, he was an exceptionally brilliant child. इनका जन्म बहुत गरीब परिवार में हुआ था, लेकिन बड़े असाधारण बालक थे, बड़े तेज दिमाग के बालक थे ये। देखो भाई, परिवार से किसी की बुद्धि का कनेक्शन नहीं होता है। ये नहीं कि कोई गरीब पैदा हुआ तो दिमाग से भी गरीब होगा। No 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 no, it is not true.
गरीब ही परिवार में महान लोगों का जन्म हुआ है। और जितने भी रिच फैमिली हैं, ज़रूरी नहीं कि उनके यहाँ महान लोग जन्म लिए हों। ठीक है? तो आप जानते रहिएगा, इनका जन्म बहुत पुअर फैमिली में हुआ था, लेकिन एक्सेप्शनली ब्रिलियंट चाइल्ड थे, बहुत होशियार बालक थे ये। His father Jainulabdeen was a boat owner who ferried Hindu pilgrims at Rameswaram temple in Tamil Nadu. इनके पिताजी एक बोट ओनर थे, नाव के मालिक थे, जो हिंदू तीर्थयात्रियों को रामेश्वरम टेंपल तक पहुंचाते थे, उनको ले जाके अपने नाव से पहुंचाते थे। His father was also an imam at the local mosque and his mother Ashiamma was a housewife. इनके पिताजी एक लोकल स्थानीय मॉस्क में मस्जिद थी, वहाँ पर क्या थे वो? इमाम भी थे और इनकी माँ जो थी आशियम्मा जिनका नाम था, एक गृहिणी थी। हाउस वाइफ मतलब जो घर के काम करती थी, मतलब सर्विस वुमन नहीं थी, सर्विस वो नहीं करती थी, घर पर ही अपना सारा काम करती थी, हाउस वाइफ कहा जाता है। He started working at a young age, बहुत छोटी सी उम्र में इन्होंने कार्य करना शुरू कर दिया था। He sold tamarind seeds and newspapers to support his family. अपने परिवार को सपोर्ट करने के लिए, हेल्प करने के लिए ये क्या करते थे, इमली के बीज बेचते थे। इमली, इमली जिसको आप लोग खाते हैं खटमिट खटमिट, बहुत अच्छी होती है भाई, वेरी गुड इन टेस्ट। उसके बीजों को बेचते थे और न्यूज़पेपर्स बेचते थे अपनी फैमिली को सपोर्ट करने के लिए, हेल्प करने के लिए। After completing his schooling at the Rameswaram Elementary School, Kalam went to attend Saint Joseph's College in Tiruchiri, Tiruchirappalli. अपनी स्कूलिंग रामेश्वरम के एलिमेंट्री स्कूल में, जो वहाँ का प्राइमरी स्कूल था, एलिमेंट्री स्कूल में कंप्लीट करने के बाद, एलिमेंट्री स्कूल में कंप्लीट करने के बाद कलाम सेंट जोसेफ कॉलेज जो तिरुचिरापल्ली में था, वहाँ पर ये अपनी पढ़ाई करने गए। कौन से स्कूल में? सेंट जोसेफ, जोसेफ्स कॉलेज में। The college was affiliated to the University of Madras from where he graduated in physics in 1954. और वो कॉलेज जो था वो मद्रास यूनिवर्सिटी, मद्रास विश्वविद्यालय से संबंधित था, जहाँ पर इन्होंने फिजिक्स में ग्रेजुएशन किया उन्नीस सौ चौवन में ये ग्रेजुएट हुए। He specialized in aero engineering from Madras Institute of Technology MIT. और एमआईटी से इन्होंने एरो इंजीनियरिंग में विशेषज्ञता हासिल की, स्पेशलाइज्ड माने स्पेशल कोर्स इन्होंने वहाँ से किया, स्पेशलाइज्ड। एमआईटी बहुत मशहूर इंस्टीट्यूशन है भारत का। Doctor Abdul Kalam was a great scientist, बहुत महान साइंटिस्ट थे। राष्ट्रपति तो सबसे लास्ट में हुए, लेकिन उसके पहले बहुत ग्रेट साइंटिस्ट थे। He was made the chancellor of the Institute of Space Science and Technology. वो स्पेस साइंस और टेक्नोलॉजी संस्थान के क्या बनाए गए थे? चांसलर बनाए गए थे। He worked in Defense Research and Development Organization in 1958 and then joined Indian Space Research Organization in 1963. उन्नीस सौ अट्ठावन में इन्होंने डीआरडीओ को ज्वाइन किया, शामिल हो गए, डीआरडीओ में काम किया था। डीआरडीओ अपने यहाँ का एक बहुत ही मशहूर संस्थान है जो मिसाइल और ये जितने भी लड़ने वड़ने के सामान होते हैं बहुत सारे काम करता है, लेकिन मोस्टली ये हथियार हथियार से जितने चीज होते हैं बनाने में डीआरडीओ का काम है। तो डीआरडीओ जिसका फुल फॉर्म होता है defence research and research organisation, हमारे देश की सुरक्षा कैसे हो, इस पर कौन से हथियार बनाने चाहिए, ये सारा काम डीआरडीओ का होता है। पूरे देश की डिफेंस रिसर्च, डिफेंस पर खोज करना। और इन्होंने उस अट्ठावन में डीआरडीओ ज्वाइन किया और उसके बाद इसरो, इसरो तो भाई बड़ा नाम कमा रहा है, इसरो जो सैटेलाइट भेजता है भारत में, आसमान पर जाओ वहां से पूरी दुनिया का पता लगाओ, कभी मून पर तो कभी सन पर तो कभी मार्स मंगल पर, सैटेलाइट भेजने का काम ये किसका काम है? ये इसरो का है। इन्होंने उन्नीस में इसरो को ज्वाइन किया, अट्ठावन में डीआरडीओ को और तिरसठ में इसरो को ज्वाइन किया, अपनी सेवाएं दी। इतने ग्रेट साइंटिस्ट थे ये, अब देख रहे हो ना, भारत के टॉप जो इंस्टीट्यूट है, जिससे बड़ा इंस्टीट्यूट है ही नहीं, वहां पर इन्होंने काम किया, तभी तो अपने देश का नाम किया। Okay, he made significant contribution to Indian satellite and also in the missile program of DRDO. उन्होंने भारतीय सैटेलाइट बनाने में और भारत के मिसाइल प्रोग्राम जो डीआरडीओ द्वारा बनाए जाते हैं, दोनों में बहुत योगदान दिया, बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन इन्होंने दिया था। कौन? MISSILE MAN OF INDIA। तो किसको कहा जाता है MISSILE MAN OF INDIA? Doctor APJ Abdul Kalam को। अब जान गए ना आप। As a project director of SLV-3, he contributed to the development and management of India's first indigenous satellite launch vehicle SLV-3 in injecting Rohini satellite in the orbit of the Earth. Project director के रूप में SLV-3 के उन्होंने भारत के पहले स्वदेशी सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल SLV-3 के प्रबंधन और विकास में, और जो पहला सैटेलाइट इंजेक्टिंग रोहिणी सैटेलाइट, ये एसएलवी रॉकेट लेकर के रोहिणी को ले जाके इन्होंने पृथ्वी के ऑर्बिट में इंजेक्ट कर दिया था, माने उन्होंने छोड़ दिया था, ले जाकर के वहां पहुंचा दिया था।
देखिए, जो ले करके सैटेलाइट को जो लेके जाता है उसको लॉन्च व्हीकल या रॉकेट कहते हैं, और जो जाता है वो तो सैटेलाइट होता है। तो ले जाने वाला चाहिए ना, तो लॉन्च व्हीकल, व्हीकल माने क्या होता है? गाड़ी, साधन। तो व्हीकल से ही लेकर के जो गए थे, तो एस एल वी थ्री के और रोहिणी के, जिसको अर्थ की ऑर्बिट, ऑर्बिट माने जहां अर्थ जिसमें घूमती रहती है, उस कक्ष में ले जाकर के उन्होंने इंजेक्ट कर दिया, छोड़ दिया था। और इसमें बहुत योगदान दिया था क्योंकि इसके पूरे ये प्रोजेक्ट डायरेक्टर थे। His greatest contribution was in the field of missiles. और उनका सबसे बड़ा योगदान जो था ना, वो मिसाइलों के लिए था। मिसाइलें तो आप जानते ही हैं। मिसाइलों के योगदान में Agni, Prithvi, Akash, Trishul and Nag missiles were developed by him. इतने एक एक नहीं, इतनी सारी ये मिसाइल हैं। इन मिसाइल का नाम है, कोई पूछे आपके यहाँ मिसाइल का नाम बताए, तुरंत बता दिए कौन कौन सी। अग्नि, पृथ्वी, आकाश, त्रिशूल और नाग, इन सारी मिसाइलों को बनाने में इन्होंने योगदान दिया था। For his work on the development of ballistic missile and launch vehicle technology, he is known as the missile man of India. अपने इस मिसाइल, बैलिस्टिक मिसाइल के योगदान के लिए और लॉन्च व्हीकल प्रौद्योगिकी के योगदान के लिए उनको भारत का मिसाइल मैन कहा जाता है। तो आप सैटेलाइट में लॉन्च व्हीकल जो इन्होंने टेक्नोलॉजी डेवलप किया और बैलिस्टिक मिसाइल में जो योगदान दिया, इसी के लिए इनको क्या कहा जाता है? Missile man of India. Remember it. Besides being such a great scientist, he was a great writer too. ये साइंटिस्ट ही, इतने महान साइंटिस्ट होने के बावजूद भी बड़े महान राइटर थे, लेखक भी थे। He has written many books such as Wings of Fire, Ignited Minds, Target 3 Billion, Turning Points, India 2020, A Vision for the New Millennium, My Journey. उन्होंने कई सारी किताबें लिखी जो मैंने पढ़ा, ये सब किताबें ही हैं। Wings of Fire, Ignited Minds, Target 3 Billion, Turning Points, India 2020, A Vision for the New Millennium, My Journey, ये सब मशहूर किताबें उन्होंने लिखा। कभी टाइम लगे तो विंग्स ऑफ फायर, इनकी आत्मकथा पढ़िए, मजा आ जाएगा आपको। ठीक है, इंडिया 2020, 2020 में इन्होंने भारत को विकसित देश बनाने की कल्पना की थी, इंडिया 2020 लिखा था। He has mentioned his dream of making India developed country in his book India 2020. अपनी किताब इंडिया 2020 में इन्होंने भारत को विकसित राष्ट्र बनाने के तरीके बताए थे। A vision for the new millennium, a vision for the new millennium में भी उन्होंने यही बात कही थी। His advice to the youngsters of the nation was to dream, dream, dream. Dreams transform into thoughts and thoughts result in action. वो अपने छोटे बच्चों से कहा करते थे, अपने देश के नागरिकों से, स्पेशली चिल्ड्रन से। मैंने कहा ना, बच्चों से चचा कलाम, चचा कलाम वेरी फेमस। एक चचा नेहरू थे, एक चचा कलाम थे। ये बच्चों से कहते थे ड्रीम, सपने देखो, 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 dream, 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 सपने देखते हो, क्योंकि सपने ही एक दिन तुम्हारे विचार में बदल जाते हैं और एक दिन विचार ही तुम्हारे जैसे विचार होते हैं, आदमी वैसे ही कार्य करता है।
ऐसे थे हमारे कौन? Doctor A P J Abdul Kalam. इनके बारे में मुझे बहुत पसंद है। मुझे दो पर्सनालिटी इंडिया की बहुत पसंद है। यूँ तो बहुत सारे लोग हैं, लेकिन जब कभी प्रेरणा इंस्पिरेशन की बात आती है, एक doctor A P J Abdul Kalam and second Swami Vivekananda. इन दोनों की राइटिंग्स अगर आप पढ़िए ना तो आपको लगेगा नहीं ना कि आप कभी आपके अंदर एक फीलिंग डिप्रेशन की नहीं आती है। एक जैसे कि कहीं हम बोर हो रहे हैं, लाइफ में क्या रखा है, इतना ही लोगों ने लिखा इतना अच्छा है कि आप हमेशा हमेशा अपने आप को यंग फील करोगे, जवान हो जाओगे। कोई भी पढ़े, बच्चों की तो बात ही छोड़ी, वो तो आसमान में चले जाते हैं, आसमानों की बात सोचने लगते हैं। इनका कोटेशन याद रखिएगा, dream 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 dreams transform into thoughts and thoughts result in action. ये डायलॉग याद रखिएगा। ड्रीम करिए, खूब ख्वाब देखिए, लेकिन भैया सोने वाला नहीं, खुली आंखों से ख्वाब देखिए, मुझे ये बन के दिखाना है। Understand? The government of India honoured him with Padma Bhushan in 1981, Padma Vibhushan 1990, Bharat Ratna in 1997, including Indira Gandhi Award for National Integration in 1997. Bharat सरकार ने इनको कई सारे सम्मान दिए, जैसे 1981 में पद्म भूषण, 1990 में पद्म विभूषण, उन्नीस सौ सत्तानवे में भारत रत्न और उन्नीस सौ सत्तानवे में ही इनको इंदिरा गांधी राष्ट्रीय एकता का पुरस्कार दिया गया, नेशनल इंटीग्रेशन अखंड एकता का पुरस्कार इनको दिया गया। ये सारे पुरस्कार इनको दिए गए। Doctor Kalam passed away on 27 July 2015 while delivering a lecture at the Indian Institute of Management in Shillong. Shillong Meghalaya की राजधानी है। कहने डॉक्टर कलाम 27 जुलाई 2015 को उस वक्त ये गुजर गए जब ये भाषण दे रहे थे, जैसे ही खड़े हुए भाषण देने के लिए। युवा मेघ-, मेघालय की राजधानी शिलोंग में जैसे ही भाषण देने के लिए इन्होंने शुरू किया, बस वहीं इनको हार्ट अटैक आया और वो वहीं पर गिरे और मर गए। He died, उनका गुजर गए हमेशा के लिए। महान शख्सियत हमको छोड़ के 27 जुलाई 2015 को चले गए। तो I I M, I I M होता है इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट। ये शिलोंग में गए थे, क्या देने के लिए? लेक्चर दे रहे थे वहां पर, स्टूडेंट्स प्रोफेसर सबको दे रहे थे। The whole world was shocked and saddened by the sudden and untimely death of the simple, humble, yet one of the greatest men of our times. The whole world, पूरी दुनिया को धक्का लग गया। इनकी मौत से पूरी दुनिया सदमे में आ गई। इनके असामयिक मृत्यु से, जो इतना सिंपल और हम्बल थे, इतने सीधे, इतने साधारण व्यक्ति थे ये, और उतने ही महान। इन्होंने ही सच्चा ये कह दिया था, सिंपल लिविंग हाई थिंकिंग। जीवन बहुत साधारण से जिए, लेकिन सोच आसमानों तक रखिए। और इन्होंने वो करके दिखाया था। Simple and humble person but one of the greatest person of the world. दुनिया के महान व्यक्तियों में से एक थे doctor APJ Abdul APJ Abdul Kalam. Understand? Last में इनका कोटेशन दिया गया है, बहुत अच्छा कोटेशन है, इसको जरूर याद कर लीजिएगा। कितना सुंदर इन्होंने राइट किया है। ये कह रहे हैं, if you want to shine like a sun, first burn like a sun. अगर तुम चाहते हो कि तुम दुनिया में तुम्हारा नाम सूरज की तरह हो, तुम सूरज की तरह चमको, तो सबसे पहले सूरज की तरह जलना सीखो, क्योंकि सूरज भी जलता है, तपता है, तब उसमें से आग की ज्वाला निकलती, पूरी दुनिया से वो अंधकार को मिटाता है। और यहीं पर ये लेसन एंड हो जाता है। सूरज बनना है तो सूरज की तरह जलना सीखो। और इनके मैसेज, इनके मैसेज क्या है, इनके बताए, इनकी किताबें पढ़िए, इन्होंने इतने अच्छे अच्छे विचार दिए, उस विचारों से अपने लाइफ को इंस्पायर करिए, मोटिवेट करिए और इनके जैसा बन के बस दिखाइए। ना इनके जैसा बनिए, कम से कम इनके रास्ते पर तो आप चलिए। आप अपने देश का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, अपने देश को बहुत कुछ दे सकते हैं इनको पढ़ करके, इनके जीवन से सीख करके। इसी के साथ इस लेसन को यहीं पर एंड करते हैं और इनको बार बार पढ़िएगा, जिंदगी भर पढ़ते रहिएगा। ये मेरा कहना है, ये मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है आप लोगों से। जब तक रहिएगा इनको पढ़ते रहिएगा, ये बहुत आपको इंस्पायर करेंगे, मोटिवेट करेंगे। लाइफ के हर मोड़ पर आप इनसे इंस्पायर और मोटिवेट होते रहेंगे। इसी के साथ इस क्लास को यहीं पर एंड करते हैं। फिर किसी और क्लास में मिलेंगे, तब तक के लिए good bye, thank you very much.